अच्छा भाई, एजुकेशन सेक्टर की बात करते हैं थोड़ी सी। आप पढ़ाते तो हो ही, और एक बहुत ज़्यादा रेलेवेंट सवाल आता है हम सबके मन में कि यार जो स्कूल में सिखाया जाता था वो आज तो कहीं काम ही नहीं आ रहा हमें, और आप जो पढ़ा रहे हो वो तरीका तो आपने इनोवेट करा ही, साथ ही साथ क्या आपको सच में जेन्युइनली लगता है कि अभी जो हमारा करिकुलम है वो इतना अच्छा नहीं है जो पढ़ाया जा रहा है? और इसी साथ इसी के साथ मैं एक और क्वेश्चन ऐड करूँगा, जो अभी चेंजेस हुए हैं, जो यूपी में चेंजेस आए हैं पढ़ाई में कि मुगल हिस्ट्री, मुगल चैप्टर्स हटाए जा रहे हैं और नई चीज़ें लाए जा रहे हैं, उसके बारे में आपका क्या टेक है?
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल। सर अ, अगर मैं करिकुलम, देखो मैं कभी भी करिकुलम को ब्लेम नहीं करता, मुझे लगता है कि करिकुलम की कोई गलती नहीं है इसमें, गलती सिर्फ टीचर की है। हाँ मतलब सर हमारे साइंस में आप लोगों ने बहुत सुना होगा एक चैप्टर है रिप्रोडक्शन, इसको ना टीचर्स कभी भी खुल के नहीं पढ़ाते हैं बच्चों को, उनको लगता है यार बच्चा ना मजाक में लेगा।
और बच्चे वेट करते हैं कि खुल के ये वाला चैप्टर का पढ़ाया जाएगा।
अच्छा उस भाई वो एक तो है भी वो,
ये ही चाहिए बच्चों की, ये वाला तो खुल के पढ़ाओ।
अरे वो ना है भी एट्थ या नाइन्थ क्लास का चैप्टर है और वो एज भी ऐसी है।
वो हर क्लास में, हर क्लास में वो बायो में, जब तक बायो पढ़ाई जाती है ऑप्शनल नहीं होती।
हाँ, और वो एज भी ऐसी है, बंदा बच्चा ना मजाक बनाएगा कि हम भी उस स्टेज से निकले हैं, हमको भी पता है, हम भी थोड़ा उसको फन वे में लेते हैं। तो ये टीचर की जॉब है कि बच्चे मजाक में ना लें।
सर मैं आपको इसके ऊपर बहुत अच्छी बात बताता हूँ। सर मैं क्लास के अंदर ना कॉन्डम्स लेके जाता हूँ, क्योंकि मुझे देखो अब पता नहीं, एक बार मैंने जब ये पहली बार किया था ना, तो मेरे पास ना एक पेरेंट आए, उन्होंने कहा कि आप बच्चों को क्या दिखा रहे हो ये? तो मैंने कहा कि सर आपको सर मेरी बात की हिम्मत की दाद देनी होगी, वो फीमेल हैं। तो मैंने पूछा कि आप लोग यूज़ नहीं करते इसको? तो मैंने कहा आपने कहाँ से सीखा? तो वो ना उसका आंसर नहीं दे पाए, वो घबरा गए। मैंने कहा बस ये घबराहट नहीं होनी चाहिए किसी के दिमाग में। और मैंने कहा कि आपको, मैंने उनको ना एनसीईआरटी की लाइन अंडरलाइन करके देखी कि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स में कॉन्डम, कॉपर टी नाम की चीज़ें हैं, तो हम पढ़ाएं क्यों ना। सर मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, टीचर क्या करते हैं कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में कॉपर टी, डायफ्राम, कॉन्डम को स्किप कर देते हैं, बीच का वर्ड स्किप। भाई साहब आप मुझे बताएं ये डर किस चीज़ का है? आप बच्चे को अगर साइंस, और सर ये तो चलो फिर भी बायोलॉजी है, मैंने बच्चों को अल्कोहल के बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हैं, उनके बैड इफेक्ट समझाए हैं। तो गलती किसी भी तरीके से ना करिकुलम की नहीं है। हमारी एनसीईआरटी जो है साइंस की, उसमें इतना ज्ञान है सर कि मैं आपको अभी बताने बैठ जाऊंगा ना, आप कहोगे यार पॉडकास्ट छोड़ो, इसी के ऊपर डिस्कशन करते हैं।
<laughs> तो भाई वैसे उस पे आपका क्या टेक है जो अब करिकुलम चेंज हो रहा है, और मतलब जो ये एक पर्टिकुलर, मैं एक जनरल वे में एक टीचर का पीओवी जानना चाहता हूँ कि ये जो चेंजेस आ रहे हैं जो हमारी है, ये आपके सब्जेक्ट से बिल्कुल अलग, पर ओवरऑल एक टीचर का क्या टेक है इस पर?
<laughs> सर अभी मुझे ना हाल ही में जानने को मिला कि एक स्टेडियम था, उसका नाम अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया।
उसका नाम पहले कुछ और था, फिरोज शाह कोटला।
फिरोज शाह कोटला।
ऐसे मुझे जानने को मिला कि मुगल गार्डन का नाम भी चेंज कर दिया गया।
हम्म।
तो मेरे साथ मेरी साली बैठी हुई थी गाड़ी में, तो उसने इसका कुछ और रीज़न दिया, बट मैंने इसका कुछ और रीज़न दिया, तो मुझे लगा कि शायद ये किसी और रीज़न से हो रहा है। सर मैं गलत भी हो सकता हूँ, बट मुझे लगता है कि हम एक सेक्युलर कंट्री से बिलोंग करते हैं, यहाँ पे हर चीज़ जब पहले बराबर बोलेगी, या तो सर देखो, या तो साफ बोल के करो, बट धीरे धीरे चीज़ें हटाने के लिए ना क्या होता है, जो कई लोग हैं फिर उसको एक दूसरे वे में, नेगेटिव वे में लेना शुरू कर देते हैं। Sir to be very honest, अगर वो हमारे देश की हिस्ट्री है, चाहे वो किसी भी religion की, हमें पढ़नी चाहिए। मतलब मेरा कॉल तो ये है, इसको मैं किसी religion से तो नहीं कनेक्ट करूँगा। सर मुझे अभी कल पता लगा कि हम लोग चंगेज़ खान को बहुत बुरा मानते थे, क्योंकि उसने बहुत बुरा किया लोगों के साथ, नरसंहार किया, लोगों को मारा। मैं कल किसी के साथ ना अशोका होटल में बैठा हुआ था, मीटिंग चल रही थी सर, रात को मैं तीन बजे घर आया था। तो उन्होंने मुझे ना एक चीज़ पढ़वाई जहाँ उन्होंने बताया कि उनसे ज़्यादा लार्ज स्केल पे लोगों को अशोका ने जी ने मारा था, और बाद में उन्होंने बुद्ध जी के जाके शरण में ले लिया ना, तो उनके वो सारे पाप धुल गए। तो सर मुझे ऐसा लगता है, अब ये हिस्ट्री आपको नहीं पता थी, मुझे नहीं पता थी, ये मुझे कल पता लगी, तो मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें बच्चों को पता होनी चाहिए, इररिस्पेक्टिव कि वो किस religion की हैं। तो मैं इसके, मतलब मैं वैसे कौन ही होता हूँ, बट हाँ मुझे लगता है गलत है। हमें हमारे हमारे देश की हर एक हिस्टोरिकल चीज़ को हमें पढ़ाया जाना चाहिए, चाहे वो किसी भी religion की हो।
सर ये मतलब ये तो चीज़ होनी चाहिए कि जैसे हटाओ मत अपनी चीज़, जैसे हिंदुइज्म हिंदुइज्म से रिलेटेड चीज़ है वो और ऐड ऑन कर दो भाई, अपनी जो जड़ है वो बताओ। ये
बट भाई मुझे मुझे यहाँ पे ये लगता है कि बहुत सारी हिस्ट्री, जैसा हमें पता है कि बहुत सारी नालंदा यूनिवर्सिटी के स्क्रिप्चर्स ये सब जला दिए गए, तो हमारी जो ओरिजिनल रूट्स है ना वो तो वैनिश ही हो गई, वो रीरिटन है।
Exactly sir,
तो अब अगर मौका है उसको लाने का तो वो लानी ज़रूर चाहिए, उसको लाना ज़रूर चाहिए जो हमारी रूट्स है, वैल्यूज़ है, क्योंकि भाई उसमें भी बहुत ज़्यादा साइंस है। हमारे वेदों में, हमारे उसमें स्क्रिप्चर्स में बहुत ज़्यादा साइंस और हर चीज़ लॉजिकल है, कुछ भी इलॉजिकल नहीं है।
बहुत ज़्यादा सर।
तो अगर आनी चाहिए तो मैं तो चाहता हूँ कि आए।
इसके ऊपर मैं आपको एक बहुत ही साइंटिफिक बात बताता हूँ। ये सर देखो, ये आपने जो बात बोली बहुत अलग है कि हम लोगों को और चीज़ें ऐड ऑन करनी चाहिए। सर Mahabharat हुई सर, जब हमारे अच्छा energy can neither be created nor be destroyed, energy को हम क्रिएट नहीं कर सकते, डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। सर हमारे साइंटिफिक रिसर्च हुई है जहाँ पे दिखाया गया है कि Kurukshetra में ऐसे ऐसे वेपन्स इस्तेमाल हुए थे जो हम आज के डेट में भी नहीं बना पाए हैं। सर वहाँ पे वो फ्रीक्वेंसीज, वो वाइब्रेशंस रिसीव की गई हैं जो दर्शाती हैं कि वो एबनॉर्मल थी, जो दर्शाती हैं वो इंसान के बस की बात नहीं थी। ये सारी बातें बच्चों को नहीं पढ़ाई जा रही ना। अब किसी, अब देखो, जो कृष्ण जी पे विश्वास नहीं कर रहा है, जो Mahabharat पे विश्वास नहीं कर रहा है, वो ये सारे फैक्ट्स देखने के बाद विश्वास करना शुरू कर देगा।
करेक्ट।
सर मैं एक साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग करता हूँ, लेकिन मैं नास्तिक भी नहीं हूँ, मैं आस्तिक भी नहीं हूँ।
मैं साइंटिफिक फैक्ट्स पे विश्वास रखता हूँ और मेरे पास बहुत समय इसके बारे में बहुत पढ़ता भी रहता हूँ। जैसे कि मैंने इसके बारे में आपको बताया कि वहाँ पे ऐसी फ्रिक्वेंसीज रिसीव हुई जो इंसानी शरीर से नहीं निकल सकती, आज भी रिसीव हो रही हैं। तो ये सब साइंटिफिक फैक्ट्स हमारी किताब में डालने चाहिए। इस तरीके से आपको अगर बताया जाए, सर आपको पता है कोक में कितनी शुगर होती है? पता होगा, लेकिन अगर मैं उबाल दूंगा आपके सामने और वो शुगर बच जाएगी ना नीचे, आपकी आंख के सामने आ जाएगी ना, तो आपके होश उड़ जाएंगे। हो सकता है पीना कम कर दो उसके बाद, क्योंकि आपको दिख गया कि इसमें चीनी कितनी है। बोलने से कुछ नहीं होता ना, चीनी बहुत है उसमें। पानी उबाल दूंगा ना, आप घर में कभी फ्राइंग पैन में कोक उबाल देना, जितनी चीनी बचेगी ना नीचे, उसको देख के आप हैरान रह जाओगे। तो इस तरीके से अगर हमारी हिस्ट्री को पढ़ाया जाए तो कितना मज़ा आएगा।
सर ये बहुत सही चीज़ है आज जो आपने बोली कि Mahabharat, क्योंकि मैंने खुद अभी रिसेंटली देखी थी तो मुझे ये खुद फील हुआ यार पहले क्यों नहीं देखी कभी मैंने, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें सीखते हो आप उससे, रियलिटी उससे पता चलती है कि ये रियलिटी है।
एग्जैक्टली सर।
और सर अब बात करते हैं थोड़ा, देखो हर चीज़ जहाँ अच्छी हो रही होती है वहाँ कुछ उसके लूप होल्स, कुछ डार्क साइड, कुछ मतलब क्योंकि अब हमें पता चल रहा है कि टीचिंग लाइन में भी बहुत बड़ा बिजनेस चल रहा है एक, तो जाहिर सी बात है जहाँ मनी आ जाता है वहाँ पे धोखाधड़ी, चीटिंग ये सब भी हो जाती है। कई इंस्टीट्यूट्स हैं जो दूसरे के टीचर्स पोच कर लेते हैं, कुछ पॉलिटिक्स चलती हैं, रैंक होल्डर्स के साथ स्कैम्स होते हैं। तो सर उसके बारे में बताओ, जैसे जैसे आपने ग्रो करा, कुछ क्या चल रहा है अभी?
सर यहाँ पे दो सवाल बने, एक बना पोचिंग का। सर हमारे ऑनलाइन देखो, ऑफलाइन में क्या होता है, ऑफलाइन में भी सर ये पोचिंग होती थी। सर आप कोटा, वहाँ पे बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स थे, जब ऑनलाइन उतना हाइप नहीं था, जहाँ पे एक ऑफलाइन के टीचर को दूसरा ऑफलाइन वाला खींच लेता था, ज़्यादा पैसे दे के सर, बट ऑब्वियस है। सर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, अगर आप एक प्लेटफॉर्म पे टीचर हैं और आपको मैं साल का दो सी आर दे रहा हूँ, आपको दूसरे प्लेटफॉर्म पे अगर चार सी आर मिलेगा तो आप चले जाओगे या नहीं जाओगे? मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ।
बिल्कुल जाए। देखो अगर हाँ, अगर हमारा प्लेटफॉर्म ही नहीं है, हम सिर्फ जॉब कर रहे हैं तो, तो
कंडीशन अगर पैसों की है और वो सब कुछ मीट कर रही है तो मैं उधर चला जाऊंगा।
चले जाओगे। तो इसमें टीचर की गलती नहीं होती है सर, क्योंकि देखो अगर एक को टीचर है तो उसका घर भी है, उसको घर भी चलाना है, उसके भी कुछ सपने हैं, तो हाँ उसको अपना कॉन्ट्रैक्ट पूरा करके जाना चाहिए।
हाँ।
तो पोचिंग वर्ड क्या होता है कि हम बिना कॉन्ट्रैक्ट पूरा किए जब कोई टीचर दूसरे प्लेटफॉर्म पे चला जाता है ज़्यादा किसी पैसे लालच की वजह से, I guess उसको हम पोचिंग कहते हैं। बट अगर कोई टीचर पूरा कॉन्ट्रैक्ट करके एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पे जा रहा है, दिस इज नॉट पोचिंग. और मुझे लगता है कि ये सही है, अनटिल अनलेस आप में इतनी हिम्मत है कि आप अपने टीचर को रोक सको। अगर आप में इतनी हिम्मत है कि आप अपने टीचर को पैसा दे सकते हो या ऐसा कुछ पैसे से ऊपर दे सकते हो, रोक सकते हो, तो आपको रोक लेना चाहिए था। तो पोचिंग के मैं ये इस वर्ड के खिलाफ हूँ। कई लोग वीडियोस बना देते हैं कि हमारे टीचर्स को पोच कर लिया। सर हमारे भी हुए हैं सर, ऐसी बात नहीं, हमारे भी हुए हैं। बट जो हमारे हमारे जो साइंस एंड फन के को टीचर्स हैं वो तो फैमिली मेम्बर्स ही हैं। मतलब मेरे भाई को कैसे पोच करके ले जाओगे, आप मेरे बीवी को कैसे ले जाओगे, क्या बोलोगे कि मैं तेरे को तीन करोड़ देता हूँ, आशु को छोड़ दे, मतलब आप उन्हें कैसे पोच करके ले जाओगे? और बाकी जो टीचर्स हैं हमारे बहुत अच्छे हैं। और सर अगेन मुझे लगता है कि आप भी रिप्लेसेबल हो, मैं भी रिप्लेसेबल हूँ, हर कोई रिप्लेसेबल होता है सर, किसी की जगह कोई ना कोई तो ले ही लेता है। और बात रही अगर रैंकिंग की, तो सर अभी एक कंट्रोवर्सी भी पता नहीं आपने देखी कि नहीं देखी, एसएससी की रैंक वन जो है, ऐसा कोई कह रहा है कि उन्होंने खरीदी, स्टिंग ऑपरेशंस हुए और कमिटमेंट्स भी हो गई कि हाँ हम आपको इतने लाख देंगे, इतने लाख देंगे। और सर मैं सुनता तो बहुत टाइम से आ रहा हूँ कि ऐसा होता आ रहा है। और सर अगेन मैं ऐसे नाम नहीं ले पाऊँगा।
आपने फेस करा है कभी? कभी ऐसा आपके लेवल पे हुआ है कि आपका कोई स्टूडेंट बहुत अच्छा करे और पता चले कि वो दूसरे इंस्टीट्यूट से पढ़ के निकला है, कभी फेस करा है?
नहीं सर, ऐसा मेरे साथ
या फिर बच्चे को किसी ने अप्रोच किया हो, आपके किसी बच्चे ने बढ़िया परफॉर्म किया, अगला बंदा आया सुन
सर ऑनलाइन क्योंकि मुझे आए हुए भी डेढ़ साल ही हुआ है। ऑफलाइन में सर मैं बताता हूँ, एक बच्ची थी मेरी, उसके हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स आए थे मैथ्स के अंदर। तो मैं रोड पे चल रहा था एक बार, हमारे जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पे ना तीन चार इंस्टीट्यूट्स हैं। तो मैंने क्या देखा कि उस दूसरे इंस्टीट्यूट वाले ने उसकी सबसे बड़ी फ़ोटो लगा रखी थी। तो मेरे पास तो बच्चे के नंबर्स रहते थे फ़ोन में, तो मैंने उस बच्चे को फ़ोन में लाया, वो स्कूल में थी, तो मैंने उसके पेरेंट्स को फ़ोन में लाया कि मैंने कहा बच्ची तो हमसे पूरा साल पढ़ी है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये शुरू के दो महीने वहाँ पर भी पढ़ी थी। तो वहाँ मुझे समझ में आ गया था कि ऐसा तो होता है
कि पैसे दे दिए गए हैं।
सर, मुझे नहीं लगता पैसे भी दिए होंगे, कभी कभार बच्चा ना दो तीन प्लेटफॉर्म पे भी पढ़ता है।
ऑल राइट, हाँ ये भी प्रोबेबिलिटी है कि हाँ,
तो अगर आप वो फ़ोटो यूज़ करते हो उस बच्ची की तो वो आपको मना नहीं करते, आप ये कह रहे हो?
सर नहीं नहीं, मतलब अगर वो दो महीने वहाँ पे भी पढ़ा है तो ठीक है, उनका भी अधिकार बनता है सर। लेकिन ऑनलाइन में ना, या जो बहुत बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, मतलब कभी आप कोटा जाओ आपको समझ में आएगा। मैं आप कभी कोटा गए हैं सर वैसे?
आ, नहीं।
बट वो देखा है तो हमको मालूम है वहाँ का जोन क्या है, वो फैक्ट्री वो सीरीज देखी है।
हाँ वो कोटा फैक्ट्री देखा है हमने तो।